Hi friends, myself Dr.Shashi Boricha आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक कंडीशन एक्सप्लेन करूँगी जिसका नाम है peyronie's disease. मैं आपको बताऊंगी कि ये क्या होता है, इसमें क्या-क्या सिम्टम आते हैं, इसके कॉज क्या है और साथ ही साथ कुछ Homeopathic मेडिसिन जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आखिर peyronie's disease क्या होता है? तो ये कंडीशन है जिसमें पर्सन को पेनिस एरिया में scar formation, scar tissues form होने लग जाते हैं, जिसके वजह से पर्सन का जो जेनाइटल एरिया है वहाँ पे बेंडिंग हो सकती है, कर्व हो सकता है। इसके साथ ही साथ पर्सन को इरेक्शन के टाइम में बहुत ज़्यादा पेन होता है। अब मैं आपको इसका सिम्टम बता देती हूँ कि अगर किसी पर्सन को peyronie's disease हुआ है तो उसमें आपको क्या-क्या symptoms दिखाई देंगे। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट सिम्टम यही है कि पर्सन का जो जेनाइटल एरिया है वहाँ पे कुछ फाइब्रस टिश्यूज़ का फॉर्मेशन होता है। पेनिस एरिया में स्कार फॉर्मेशन होता है जिसके वजह से पर्सन को पेन हो सकता है और जेनाइटल एरिया में एक बेंडिंग हो सकती है। स्कार फॉर्मेशन होने का मेन रीज़न यही है कि अगर किसी पर्सन को चोट लगी है, बार-बार उन्हें कोई इंजरी हो रही है तो उसके वजह से ये स्कार टिश्यूज़ फॉर्म हो सकते हैं। इसके अलावा ऐसे पर्सन के जेनाइटल एरिया में एक कर्व आपको दिखाई दे जाएगा, एक अपवर्ड या फिर डाउनवर्ड बेंड हो सकता है। इसके अलावा ऐसे मेल्स को इरेक्टाइल डिसफंक्शन की कंप्लेन हो सकती है, क्योंकि जब भी किसी पर्सन के जेनाइटल एरिया में अगर स्कार फॉर्मेशन होता है और उन्हें जेनाइटल एरिया में बेंडिंग होती है तो उसके वजह से उन्हें काफ़ी ज़्यादा पेन होता है जब भी पर्सन को इरेक्शन होता है। इरेक्टाइल डिसफंक्शन की वजह से पर्सन को इन फ्यूचर स्ट्रेस हो सकता है, एनजाइटी या फिर डिप्रेशन जैसी कंप्लेन भी हो सकती है। इसके अलावा पर्सन का जेनाइटल एरिया का साइज़ कम हो सकता है, पीनिस शॉर्ट हो सकता है जब वहाँ पे कोई स्कार फॉर्मेशन होने लग जाती है। इसके अलावा ऐसे पर्सन को जेनाइटल एरिया में एक सीवियर पेन भी हो सकता है और पेन ज़्यादातर उन्हें इरेक्शन के टाइम हो सकता है, कई बार विदाउट इरेक्शन भी मेल को पेन हो सकता है। अब मैं आपको इसका कॉज बता देती हूँ कि आखिर क्या रीज़न है किसी पर्सन को peyronie's disease होने का। तो इसका फर्स्ट इंपॉर्टेंट कॉज है इंजरी। अगर किसी पर्सन को कोई चोट लगी थी तो उसके बाद उन्हें जेनाइटल एरिया में हीलिंग के टाइम स्कार फॉर्मेशन हो सकता है। इसके अलावा ये कंडीशन फैमिली में रन करती है। अगर आपकी फैमिली में किसी को ये कंडीशन हुई थी तो आपको होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसके अलावा अगर किसी मेल को कनेक्टिव टिश्यू से रिलेटेड कोई बीमारी है, जैसे कि अगर उन्हें ड्यूपिट्रेन कॉन्ट्रैक्शन जैसी कोई कंप्लेन है, तब भी उन्हें peyronie's disease हो सकता है। अब मैं आपको कुछ Homeopathic मेडिसिन बता देती हूँ जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो मेडिसिन जैसे कि आप थूजा थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं, आप थायोसिनामिनम थर्टी मेडिसिन या फिर आप कॉस्टिकम थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। ये सारी की सारी मेडिसिन आपको फोर फोर ड्रॉप दिन में दो बार डायरेक्ट अपने टंग के ऊपर यूज़ करना होगा। सो फ्रेंड्स, ये था peyronie's disease. मैंने आपको बताया कि ये क्या होता है, इसमें क्या-क्या सिम्टम आते हैं, इसके कॉज क्या है और साथ ही साथ कुछ Homeopathic मेडिसिन जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप किसी भी कंडीशन के लिए मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूंगी। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.